तो दोस्तों आज के इस video में हम सीखेंगे कि कैसे आप flipkart एप्लीकेशन में अपना address डाल सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आप भी flipkart एप्लीकेशन में अपना address फिल करना चाहते हैं, यानी address सेट करना चाहते हैं जिस पे आप अपना ऑर्डर मंगाना चाहते हैं, तो उस वाले address को आप कैसे यहाँ पे सेट कर सकते हैं अपने flipkart एप्लीकेशन में, यही आज के इस video में मैं आपको सिखाने वाला हूँ। तो चलिए इस video को शुरू करते हैं। बट आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि इस video को एक Like करके चैनल को Subscribe जरूर कर लीजिएगा। तो सिंपली आपको क्या करना है, flipkart एप्लीकेशन में अपना address सेट करने के लिए सबसे पहले आपको flipkart एप्लीकेशन को ओपन करना है। जैसे ही ओपन करते हैं आप flipkart एप्लीकेशन के होम पेज पे आ जाते हैं। यहाँ पे आने के बाद आपको क्या करना है, अपने address को सेट करने के लिए यहाँ पे नीचे जो आपको अकाउंट का ऑप्शन दिख रहा है, सिंपली आपको अकाउंट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही अकाउंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं आप इस वाले इंटरफेस पे आ जाते हैं। यहाँ पे आने के बाद आपको इस वाले इंटरफेस को थोड़ा नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है। जैसे ही स्क्रॉल करते हैं थोड़ा नीचे की तरफ, यहाँ पे आपको एक अकाउंट सेटिंग का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। इसी में आपको एक ऑप्शन देखने को यहाँ पे मिल रहा है सेव्ड address, यानी इसी में आप अपना address सेट कर सकते हैं। उसके लिए आपको यहाँ पे सेव address पे क्लिक करना है। सेव address पे क्लिक करते हैं तो आपको कुछ इस प्रकार के ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आप अपने flipkart एप्लीकेशन में जो भी address सेट करना चाहते हैं वो address यहाँ से सेट कर सकते हैं जिस पे आप अपना ऑर्डर मंगाना चाहते हैं। तो उसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे ऐड न्यू address पे क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करते हैं आपके पास कुछ इस प्रकार के ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ से आप अपना address सेट कर सकते हैं। सेट करने के लिए सबसे ऊपर आपको अपना नाम एंटर करना है, सेकेंड में आपको अपना मोबाइल नंबर एंटर करना है और थर्ड में आपको अपना पिन कोड एंटर करना है जो आपके एरिया का पिन कोड है, और फोर्थ में आपको अपना स्टेट का नाम एंटर करना है और फिफ्थ में आपको अपना सिटी का नाम एंटर करना है। और यहाँ पे नीचे जो आपका हाउस नंबर या बिल्डिंग नेम का ऑप्शन दिख रहा है, यहाँ पे आप अपने घर का नाम एंटर कर लेंगे या फिर अपने एरिया का नाम एंटर कर लेंगे। एरिया का नाम एंटर करने के बाद यहाँ पे आप अपने रोड का नाम, यानी आपके आसपास जो भी रोड है या फिर आपके कॉलोनी का नाम एंटर कर सकते हैं। कॉलोनी का नाम एंटर करने के बाद अब आपको यहाँ पे दोनों में से किसी एक को चूज करना है। अगर आपका ए वाला address जो है आपके ऑफिस का है तो यहाँ पे आपको वर्क वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, और अगर आपका ए वाला address आपके घर का है तो यहाँ पे होम पे क्लिक करना है। चलिए हमारा ए वाला address होम का है तो यहाँ पे होम पे क्लिक कर लेते हैं। होम पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको यूज माई लोकेशन का जो ऑप्शन दिख रहा है इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे कन्फर्म पे क्लिक कर देना है।
जैसे ही कंफर्म पे क्लिक करते हैं, यहाँ पे आपका जो भी लोकेशन है वो यहाँ पे फिल हो जाएगा। अब ये सारे डिटेल्स फिल करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे नीचे जो सेव address का ऑप्शन दिखा रहा है, सिंपली आपको सेव address पे क्लिक करना है। जैसे ही सेव address पे क्लिक करते हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा address जो है यहाँ पे flipkart एप्लीकेशन में सेट हो चुका है। तो दोस्तों इस प्रकार से आप भी अपने flipkart एप्लीकेशन में अपना address सेट कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं किसी और नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय।